पहराईच की एक विभाहिता को अपनी सास के मामूली फटकार इसकदर परिशान कर गई कि उसने अपनी जीवन हीला ही समाप्त कर ली इस छड़िक आवेस के चलते उसके दो छोटे बच्चों के सिर से मा का साया उठ गया है सोब़ जब परिजनों ने विभाहिता की लास्ट फंदे से जूलते देखी तो हर किसी के होस उड़ गए लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि सास की मामूली फटकार विभाहिता को इतना विचलित कर देगी कि वो आत्माहत्या जैसा कदम उठा लेगी मामला बहराइच जनपत के घरगाह सरीफ थाना छेत्र के मजहोबा बुजर्ग गाउं का है ग्रामीडों की अनुशार यहां की रहने बाले 29 वर्षिय लक्षिमी देवी शनिवार की रात किसी बात पर नाराज होकर अपने छोटे बच्चे की पिटाई कर रही थी जिसका लक्षमी देवी की सास ने विरोध किया और बच्चों के मारने को लेकर अपनी बहु को फटकार लगा दी इस बात से आहत लक्षमी ने रविबार की शुबै कमरे में फांशी लगा कर आत्महत्या कर ली सूचना पर पहुंची पुलिस ने लास का पंचनामा कर उसे पोश्ट माटम के लिए भेज दिया है बहर हाल पुलिस जांच से ही हत्या और आत्महत्या की आशंकाओं की गुथी सोला शकेगी देखती रहिए डीवी भारती सामचार नजर हर खबर पर